कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि आज की पंचांग की स्थिति क्या है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, कौन सा योग है, कौन सा तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा करण है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, सारी बातें हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है ये भी बताऊंगा और बारह राशियों की भी बारे में बताऊंगा कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन विदेश जाएगा, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन सेना की नौकरी करेगा, कौन पुलिस सेवा में जाएगा, किसको आज व्यापार से लाभ मिलेगा, कौन आयात निर्यात करेगा, किसकी शिक्षा दीक्षा विदेश होगी, ये भी बताऊंगा। आपका दाम्पत्य जीवन कैसा होगा, आपकी माली हालत कैसी होगी, सारी बातें हम आपको विस्तार से बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा और किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, ये भी बताऊंगा। सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 24 अप्रैल 2024, दिन है बुधवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के छियालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के बावन मिनट पर। आज कृष्ण पक्ष है, सिद्धि योग है। आज चंद्रमा रहेगा तुला राशि में, स्वाति नक्षत्र है और आज खरीदारी के लिए कोई शुभ मुहूर्त नहीं है, इसलिए कोई नया कार्य या खरीदारी न करे तो बेहतर होगा। आज का राहु काल है दोपहर बारह बज के उन्नीस मिनट से लेके एक बज के संतावन मिनट अपराह्न काल तक रहेगा और उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको ध्यान रखना है कि चंद्रमा है तुला राशि में। जब तुला राशि में चंद्रमा हो तो व्यक्ति का आज आपका जीवन, आज का जो दिन है आपका बहुत ही शानदार होगा। जो भी एफर्ट करेंगे उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। अपने इमोशंस पर नियंत्रण रखें, भावेश में आके कोई कार्य न करें और अपने को जितना संतुलित और बैलेंस रखेंगे उतना ही बढ़िया रहेगा। तो आज बड़ा लक्ष्य रखिए और लक्ष्य जो भी रखेंगे उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। राहु काल में कोई कार्य नहीं करना है। दिशाशूल में यात्रा करने से परहेज करें। लगता है यात्रा छोटी दूरी की है, करना अपरिहार्य है, तो आप क्या करें कि दही गुड़ खा करके और केसर का तिलक लगा करके माता पिता का चरण स्पर्श करके अपने कार्य के निमित्त निकल लीजिए, आपको सफलता मिलेगी, आपका यात्रा शुभ होगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे।
यह जो महामंत्र है जगत की अधिष्ठात्री देवी माता आदिशक्ति दुर्गा जी का है। अगर आप माता दुर्गा जी की आराधना करते हैं तो माता दुर्गा जी की आराधना करने से आपके प्रतिकूल ग्रह भी अनुकूल फल देने लगते हैं, आपकी परेशानियां दूर होंगी, आप जो प्रयास करेंगे उसमें सफलता मिलेगी, आपके संकट का निवारण होगा और आपके सुख सब सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि होगी। और ये ध्यान रखना है कि जब भी आप इस महामंत्र का जप करेंगे तो केसरिया कलर या लाल कलर का वस्त्र धारण करके और रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र का जप करें, आपकी स्थितियां परिस्थितियां एकदम अनुकूल होते हुए दिखेगी।